नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, स्वागत है आप सबका इस डिफेंस सेगमेंट में। और इस डिफेंस सेगमेंट में हम बात करने वाले हैं pralay missile के बारे में। जैसा कि आप सब जानते होंगे, pralay missile एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है और जिसका यूजर ट्रायल और टेस्ट 2019 के अंत तक किया जाना है। और इसको लेके बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी मेरे पास कि pralay missile किस तरह से इंडो चाइना बॉर्डर पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है एज कम्पेयर टू Brahmos, और वो सारे काम Brahmos क्यों नहीं कर सकता है और क्यों हमें pralay missile की इतनी आवश्यकता है। सो इन सारी क्वेरीज पे बात करेंगे किस तरह से pralay missile Brahmos से डिफरेंट है और वो कौन से टास्क है जो pralay missile कर सकता है और Brahmos नहीं कर सकता है Himalayan Region में। सो इस तरह के कुछ फैक्ट्स को देखेंगे जो कि pralay missile से रिलेटेड होगा और जानेंगे कि किस तरह से pralay missile वर्क करता है और कौन कौन से कंट्रोल सिस्टम इसमें किस तरह से वर्क करते हैं। तो इन सभी चीज़ों को जानेंगे। तो बेसिकली ये वीडियो थोड़ा सा टेक्निकल होगा, तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले जिन लोगों ने भी सब्सक्राइब नहीं किया है जाके सब्सक्राइब करें। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो pralay missile भारत का एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। तो pralay missile के बारे में जानने से पहले और इसे Brahmos से कंपेयर करने से पहले ये जान लेते हैं कि Brahmos जो कि एक क्रूज मिसाइल है और इस बैलिस्टिक मिसाइल के बीच में क्या डिफरेंस है। आप में से बहुत लोगों को ये डिफरेंस पता होगा और बहुतों को ये नहीं पता होगा, तो पहले इस बारे में बात कर लेते हैं। तो जो मेजर डिफरेंस है उसी पे बात करेंगे। तो जैसा कि आप सब जानते ही होंगे, कोई भी जो क्रूज मिसाइल्स होते हैं गाइडेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्हें तीन तरह से गाइड किया जा रहा होगा या फिर तीन तरह से गाइड किया जाता है, और इन तीनों में से कोई भी गाइडेंस यूज हो सकता है क्रूज मिसाइल्स में, जैसे कि बूस्टर फेज का गाइडेंस, मिड कोर्स गाइडेंस या फिर टर्मिनल फेज गाइडेंस। तो ये तीन तरह के गाइडेंस सिस्टम बेसिकली कोई भी क्रूज मिसाइल यूज करता है और गाइडेंस सिस्टम के ये तीनों फेज डिफरेंट डिफरेंट तरह के फर्दर सिस्टम्स यूज कर रहे होंगे, जैसे कि कंट्रोल गाइडेंस और होमिंग गाइडेंस। तो आजकल होमिंग गाइडेंस काफ़ी पॉपुलर है, तो बेसिकली क्रूज मिसाइल्स में होमिंग गाइडेंस ज़्यादा यूज हो रहे हैं आजकल। वहीं पे अगर बात करते हो आप बैलिस्टिक मिसाइल की गाइडेंस की, तो बैलिस्टिक मिसाइल के जो गाइडेंस सिस्टम होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका प्रीसेट गाइडेंस और दूसरा होता है नेविगेशनल गाइडेंस सिस्टम। तो जो प्रीसेट गाइडेंस सिस्टम्स होते थे वो पहले यूज हुआ करते थे और इसमें क्या करना पड़ता था, इसमें आपको अपने टारगेट की जो भी इंफॉर्मेशन है वो पहले से ही उसकी ट्रेजेक्ट्री फाइंड करके कैलकुलेट करके उसे सिस्टम में फीड करना पड़ता था। लेकिन अब जो नेविगेशनल गाइडेंस सिस्टम यूज हो रहा है वो भी आजकल बहुत तरह के हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरह के नेविगेशन गाइडेंस सिस्टम हैं, जैसे कि इनर्शियल गाइडेंस और स्टेलर गाइडेंस। तो ये कुछ ऐसे गाइडेंस सिस्टम होते हैं जो कि मेनली किसी भी मिसाइल के अंदर फिट किए गए रहते हैं और ये यूज करते हैं तीन इक्विपमेंट का। पहला है आपका गायरोस्कोप, दूसरा है आपका accelerometer और तीसरा है आपका कंप्यूटर।
तो ये तीन सिस्टम का यूज़ करके टारगेट की लोकेशन टाइम दर टाइम कैलकुलेट करते रहते हैं और अपने आप को एडजस्ट करते रहते हैं। और ये एडजस्टमेंट उस मिसाइल की पर्टिकुलर तीन मोशन को कैलकुलेट करके किया जाता है। पहला है आपका pitch, रोल और yaw। इन तीनों मोशन को 6 के 6 एक्सिस में कैलकुलेट करके और कंपेयर करके ये अपना गाइडेंस करते रहते हैं। तो ये basically guidance system ballistic missiles का गाइडेंस सिस्टम है। और वहीं पे हमने बात कर ही ली है कि क्रूज मिसाइल्स में क्या क्या गाइडेंस सिस्टम होते हैं। आप बात करते हैं वॉरहेड के लिहाज से, तो आपके जो भी बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं वो एक huge amount of warhead carry करने में सक्षम होते हैं, वो भी एक लॉन्गर डिस्टेंस के लिए। वहीं पे cruise missile as compare to ballistic missiles उतने ह्यूज अमाउंट में नहीं ले जाने में सक्षम होते हैं वॉरहेड को। हालांकि अगर आप डिस्टेंस की बात करते हो तो आजकल ऐसे भी क्रूज मिसाइल्स हैं जो कि 9000 से लेकर 10,000 किलोमीटर तक मार करने में सक्षम है, लेकिन जहां तक बात वॉरहेड की है तो वो एक हैवी वॉरहेड ले जाने में वो सक्षम अभी नहीं है। और जहां तक बात है न्यूक्लियर वॉरहेड कैरी करने की, तो ये दोनों ही मिसाइल्स न्यूक्लियर वॉरहेड कैरी करने में सक्षम है आजकल। तो यह है आपका मेन डिफरेंस बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल्स में। और वैसे भी क्रूज मिसाइल्स तीन तरह के होते हैं आपका, जैसे कि आप सब जानते ही होंगे। पहला होता है सबसोनिक, दूसरा है सुपरसोनिक और तीसरा है हाइपरसोनिक। तो ये तीन तरह के आपके क्रूज मिसाइल्स होते हैं। वहीं भी बात करते हो अगर आप बैलिस्टिक मिसाइल की, तो बैलिस्टिक मिसाइल आपके मुख्यतः चार तरह के होते हैं। पहला होता है आपका शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, दूसरा होता है आपका मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल और तीसरा होता है आपका इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, चौथा होता है ICBM intercontinental ballistic missile, पांचवा होता है आपका SLBM submarine launched ballistic missile. तो ये पांच तरह के डिफरेंट डिफरेंट मिसाइल्स हैं जिनकी जो मारक क्षमता है वो अलग अलग होती है। बात करते हैं pralay की, तो pralay बेसिकली हमारे हिमालयन टेरेन्स के लिए और उस एरिया में क्यों इतना महत्व रखता है इसको जानेंगे। तो बेसिकली मैं आपको बता देना चाहूँगा, pralay की जो रेंज है वो कहीं ना कहीं 200 किलोमीटर से लेके 600 किलोमीटर के बीच में होने वाली है। जहाँ तक बात है इसके वॉरहेड कैरी करने की, तो ये तकरीबन 700 किलोग्राम तक वॉरहेड कैरी कर सकता है। और ये जो 700 किलोग्राम वॉरहेड होगा वो डिफरेंट डिफरेंट तरह के वॉरहेड कैरी करने में सक्षम होगा, चाहे वो वॉरहेड न्यूक्लियर क्यों ना हो, तो न्यूक्लियर वॉरहेड कैरी करने में भी सक्षम होगा। और जहाँ तक बात है डिफरेंट डिफरेंट तरह के TNT की, तो उन सभी वॉरहेड को कैरी करने में ये सक्षम होगा। तो ये फिलहाल अभी 60 kilo newton TNT, 200 kilo newton TNT और 400 किलो न्यूटन TNT carry करने में सक्षम है। और जैसा ही pralay मिसाइल अभी इंडिया डेवलप कर रहा है, जो कि इंडिया ने 2015 से डेवलप करना शुरू किया था, ठीक वैसा ही मिसाइल चाइना के पास है जिसे उन्होंने DF-12 का नाम दिया हुआ है। तो अभी जो pralay मिसाइल इंडिया डेवलप कर रहा है वो चाइना के DF-12 से सुपीरियर है। और किस तरह से सुपीरियर है ये भी जानेंगे हम। जो pralay मिसाइल की रेंज है और स्पीड है, और स्पेशली अगर आप स्पीड की बात करते हो और गाइडेंस की बात करते हो तो वो DF-12 से काफ़ी सुपीरियर है। अभी इसको हम आगे एक्सप्लेन करेंगे। अगर आप कंपेयर करते हो क्रूज मिसाइल्स को बैलिस्टिक मिसाइल से, तो इनका जो पाथ फॉलो ये करते हैं, तो जैसा कि आप सब जानते ही होंगे, जो क्रूज मिसाइल्स होते हैं वो एक जो पाथ फॉलो करते हैं उनकी जो ट्रेजेक्ट्री होती है वो उतनी हाई नहीं होती है, वो सरफेस टू सरफेस ट्रेजेक्ट्री को ही फॉलो करते हैं। जहाँ तक बात है बैलिस्टिक मिसाइल्स की, तो बैलिस्टिक मिसाइल जैसा कि आप सब जानते होंगे, अगर आप कोई बॉल हवा में उछालते हो तो वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे जाके वहाँ से वो फ्री फॉल होके गिरता है। तो ठीक उसी तरह से ये बैलिस्टिक मिसाइल्स एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे जाके अपर एटमॉस्फेयर से वापस आते हैं और फिर अपने टारगेट को इम्पैक्ट करते हैं। तो इस तरह से एक फ्री फॉल कंडीशन में जो बैलिस्टिक मिसाइल की एक्यूरेसी होती है वो उतनी नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे जो प्रलय में क्या हो रहा है उसी एक्यूरेसी पर काम किया गया है और इसकी CEP value 10 metre की अचीव की गई है। और वो किस तरह से हुआ है, वो इसके गाइडेंस से हुआ है। तो बात करेंगे कि इसका गाइडेंस सिस्टम किस तरह का है कि CEP value 10 metre को अचीव किया गया है। और उसके बाद बात करेंगे इसके इंजन की, क्योंकि इंजन भी इसका खास है जो कि इसको स्पीड दे रहा है और वो भी तकरीबन कहीं ना कहीं 8 से लेकर 9 मार्क के बीच में होगी स्पीड इसकी। और उसके बाद बात करेंगे इसमें किस तरह के स्टीयरिंग सिस्टम दिए गए हैं। तो इसमें बेसिकली दो तरह के स्टीयरिंग सिस्टम दिए गए हैं। आपका पहला है आपका जेट वेंस और दूसरा है आपका एयर वेंस। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रलय के गाइडेंस सिस्टम की। जैसा कि हमने पहले भी बात किया हुआ है और आप लोगों को बताया हुआ है, बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं वो नेविगेशन गाइडेंस सिस्टम यूज़ करते हैं और उसमें भी inertial navigation guidance system use करते हैं। तो इनर्शियल नेविगेशन गाइडेंस सिस्टम ठीक उसी तरह से काम करता है जैसे कि आप मान लो आपके हाथ में कोई बास्केटबॉल है और आप उस बास्केटबॉल को एक कोर्ट में डालना चाहते हो, तो आप उसके ट्रेजेक्ट्री का अनुमान लगा के उस बास्केटबॉल को आप कोर्ट की तरफ फेंकोगे तो वो एक पर्टिकुलर हाइट अचीव करके उस कोर्ट में जाके गिरेगा। तो ठीक उसी तरह से यहाँ पे इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम काम करता है, जो कि मिसाइल की ट्रेजेक्ट्री फाइंड करके और टारगेट कितनी दूर है ये डिस्टेंस फाइंड करके अपनी एक्यूरेसी को अचीव करता है। तो इस सिस्टम में कहीं ना कहीं जो एरर के चांसेस होते हैं, जो CEP value होती है वो काफ़ी लार्ज होती है और उसी चीज़ को रिड्यूस करने के लिए DRDO अपने गाइडेंस सिस्टम में एक हाइब्रिड गाइडेंस सिस्टम अचीव करना चाह रही है और वो है इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम, जो कि बेसिकली दो तरह के होते हैं। पहला होता है आपका gimbaling सिस्टम और दूसरा होता है आपका strap down inertial navigation system. तो जैसा कि आप सब जानते होंगे, जो कि strap down inertial navigation system है वो आपके पृथ्वी 3 में यूज होता है। तो प्रलय में बेसिकली क्या हो रहा है, यहाँ पे जो स्ट्रैप डाउन नेविगेशन सिस्टम है ये तो होगा ही, इसके साथ ही इसका एक हाइब्रिड बनाया जा रहा है स्टेलर नेविगेशन सिस्टम के साथ। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वो कहीं ना कहीं प्रलय की एक्यूरेसी को और बढ़ा रहा है। तो जैसा कि आप सब जानते होंगे, स्ट्रैप डाउन नेविगेशन सिस्टम में जो accelerometer होता है उसको बॉडी ऑफ मिसाइल के एक्सिस पे माउंट किया जाता है। वहीं पे जो गायरोस्कोप या फिर जायरोस्कोप जो होता है वो बेसिकली इस मिसाइल के टर्निंग रेट को कैलकुलेट करता है कि किस रेट पे ये मिसाइल टर्न हो रहा है, और एक्सेलरेशन के साथ ये टर्निंग रेट कंबाइन करके और मिसाइल की वेलोसिटी मिलाकर उस मिसाइल की पोजीशन और ट्रेजेक्ट्री तय की जाती है। और वहीं पे एक मुख्य रोल आ जाता है जो कि अब इंट्रोड्यूस करना चाह रही है DRDO, वो है स्टेलर नेविगेशन सिस्टम का। तो बेसिकली आप सब जानते होंगे बड़े बड़े मिसाइल्स में जैसे कि ICBM या फिर SLBM में स्टेलर नेविगेशन सिस्टम यूज होता है। स्टेलर नेविगेशन सिस्टम में क्या होता है, किसी एक स्टार को एज ए रेफरेंस लेके उस स्टार के रेफरेंस से उस मिसाइल को पास दिया जाता है, जो कि एक लॉन्गर डिस्टेंस मिसाइल्स में बेसिकली होता है। लेकिन यहाँ पे उसका भी कुछ हिस्सा लेके एक रेफरेंस दिया जाएगा जिससे कि जो एक्यूरेसी होगी वो कहीं ना कहीं और बढ़ेगी। तो यह है बात प्रलय के नेविगेशन सिस्टम को लेके, तो जिसकी वजह से इसकी CEP value और बढ़ रही है। और यहाँ पे आप CEP जानते ही होंगे, सर्कुलर एरर प्रोबेबल होता है। अब बात करते हैं इसके इंजन की, तो किस तरह का है इसका इंजन। तो pralay का इंजन बेसिकली दो स्टेज में बटा हुआ है। तो इसको लेके बहुत सारे लोगों ने ये सवाल भी किया था कि हमारे पास ऑलरेडी पृथ्वी 3 मिसाइल है जिसकी रेंज pralay के बराबर ही है, तो हम क्यों pralay डेवलप कर रहे हैं। तो यहाँ पे यही चीज़ pralay का डेवलपमेंट सामने लेके आई है, वो है इसका इंजन, जो कि पृथ्वी 3 के इंजन से काफ़ी पावरफुल है। जैसा कि आप सब जानते होंगे, पृथ्वी 3 एक सिंगल स्टेज प्रोपल्सन सिस्टम का यूज़ करता है, वहीं पे आपका जो pralay मिसाइल है वो दो स्टेज वाले प्रोपल्सन सिस्टम का यूज़ करने जा रहा है। आपके पहले स्टेज में सॉलिड प्रोपेलेंट होंगे जो कि आपको कहीं ना कहीं 120 से लेके 125 किलोमीटर का थ्रस्ट देने जा रहे हैं, और ये थ्रस्ट आपको हेल्प करेगा मार्क 8 से लेके मार्क 9 की स्पीड अचीव करने में। वहीं अगर आप बात करते हो सेकंड स्टेज की, तो सेकंड स्टेज एक हाइब्रिड स्टेज है जिसमें कहीं ना कहीं 100 से लेके 105 किलोन्यूटन थ्रस्ट डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। और जो मोस्ट प्रोबेबली अपेक्षा है वो है लिक्विड हाइड्रोजन यूज किया जा रहा है सेकंड स्टेज में, जो कि पार्शियल होगा, और वहीं पे सॉलिड फ्यूल का यूज करने की कोशिश भी की जा रही है। तो ये बेसिकली इसके प्रोपल्सन सिस्टम का इंटीग्रेशन है जो कि इसकी स्पीड सुपीरियर रखेगा चाइनीज DF-12 से। तो बात करते हैं इसके स्टीयरिंग सिस्टम की, तो इसमें इस मिसाइल को स्टीयर किया जा रहा है, मतलब मोशन कंट्रोल किया जा रहा है जेट वेंस और एयर वेंस की हेल्प से, जिसके लिए डिफरेंट डिफरेंट तरह के इसमें नोजल्स का प्रावधान किया गया है। अब बात करते हैं अगर इसकी रेंज 200 से लेके 600 किलोमीटर के बीच में है तो क्यों नहीं हम Brahmos को यूज़ कर सकते हैं Himalayan Region में। तो बेसिकली जैसा कि हमने अभी इसकी वर्किंग समझाई है, तो किस तरह से अगर आप एक बॉल को ऊपर फेंकते हो तो वो एक सर्टेन हाइट पे जाके वापस गिरता है, तो वो केस Brahmos के साथ नहीं है। जो हमारा LAC border पड़ता है, उस बॉर्डर पे जो माउंटेन्स की एवरेज हाइट है, जो कि ट्रांस हिमालयाज में पड़ता है कहीं ना कहीं, तो वहाँ पे जो एवरेज हाइट है वो आपको 6000 से लेके 6500 मीटर के बीच में है। तो उस सर्टेन हाइट को क्रॉस करने के लिए Brahmos को आपको एयर से लॉन्च करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप एयरफोर्स को नहीं इन्वॉल्व करना चाहते हो तो उस केस में जो pralay मिसाइल होता है, जो कि सिर्फ सरफेस पे आर्मी के कंट्रोल में होगा, तो वो जो एवरेज हिमालय की हाइट है उसको क्रॉस करके एक सर्टेन हाइट पे जाके माउंटेन के दूसरे तरफ मार करने में सक्षम होगा। तो ये एक बड़ा एडवांटेज है। और अगर आप स्पीड के लिहाज से भी देखते हो तो एक बार ये सर्टेन हाइट अचीव कर लेता है और जैसे ही अपने री एंट्री फेज में एंटर करता है तो उस फेज में आने के बाद pralay मिसाइल को इंटरसेप्ट करना ऑलमोस्ट नामुमकिन होगा, क्योंकि जो इसकी स्पीड होगी वो हाइपरसोनिक से भी क्रॉस कर गई होगी, जो कि कहीं ना कहीं 9 से लेकर 10 मार्क के बीच में होगी जब ये रिटर्न हो रहा होगा। उस दरमियान इंटरसेप्ट करना ऑलमोस्ट मुश्किल होगा। और उससे पहले इंटरसेप्ट करने के लिए भी इसमें जो सॉलिड फेज बूस्टर्स दिए गए हैं वो इसको जो इसकी स्पीड है वो कहीं ना कहीं हाइपरसोनिक में ले जाएंगे, तो उससे पहले भी इसको इंटरसेप्ट करना उतना ही मुश्किल होगा। सो इस लिहाज से pralay मिसाइल Brahmos के कंपेयर में Himalayan Region में इंडिया और इंडियन आर्मी के लिए एक स्ट्रैटेजिक एडवांटेज दिया जाएगा। और दूसरा पॉइंट ये है कि pralay missile Brahmos के कंपेयर में एक अच्छा खासा वॉरहेड कैरी कर रहा है और इस वॉरहेड में डिफरेंट डिफरेंट तरह की वैरायटी भी होगी, तो जिस तरह की रिक्वायरमेंट होगी तो pralay का वो वर्जन वहाँ पे लॉन्च करने में इंडियन आर्मी सक्षम होगी। वैसे तो pralay का टेस्ट मार्च में किया जाना था, लेकिन कुछ टेक्निकल रीजंस की वजह से, जैसा कि बताया जा रहा है कि इसके जो नेविगेशनल सिस्टम है, जैसा कि हमने बात की अभी, जो कि एक हाइब्रिड बनाने की कोशिश की जा रही है, स्ट्रैप डाउन इनर्शियल नेविगेशन और स्टेलर दोनों का यूज़ करके, तो उसमें कहीं ना कहीं कोई टेक्निकल अभी डिफिकल्टीज है, तो उसको अभी रिजॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। और ऐसा अनुमान है कि 2019 के अंत तक इसे यूजर ट्रायल के लिए दे दिया जाएगा और इसका टेस्ट जल्द ही होने की उम्मीद है। तो pralay missile को लेके इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, give us like, don't forget subscribe. जय हिंद।